तो ये देखिए टेंपो 133 का चल रहा है, यहाँ पे 138 हो गया क्योंकि परफॉर्मेंस का टाइम बदल रहा है। और अभी अगर आप इसको मेट्रोनोम के साथ सुने तो क्या हम एक्चुअली एक लाइव परफॉर्मेंस के ऊपर अपने इंस्ट्रूमेंट्स को लेयर कर सकते हैं? क्या हम एक प्रोड्यूस्ड गाना एक लाइव परफॉर्मेंस के ऊपर बना सकते हैं? इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। नाउ मैं श्योर हूँ आप लोगों ने ज़िंदगी में कभी ना कभी तो लाइव परफॉर्मेंसेस देखी होंगी, नो मैटर कैसे भी परफॉर्मेंस हो, लेकिन लाइव परफॉर्मेंस आप लोगों ने देखी होगी। ना एक चीज़ है जो आपके लाइव परफॉर्मेंसेस को काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनिक, काफ़ी ज़्यादा ह्यूमन और रिलेटेबल बनाता है, वो जो फील आ रही है बात करते हैं हम, तो फील कैसे आती है, उसका एक मेजर रीज़न है मेट्रोनोम। ना इसको समझने के लिए आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि जो हम प्रोड्यूस्ड गाने सुनते हैं, जो आप बॉलीवुड में सुन रहे हैं या कोई भी प्रॉपर प्रोड्यूस्ड गाने अगर आप सुन रहे हैं, तो यूजुअली उस गाने को एक मेट्रोनोम पे रिकॉर्ड किया जाता है। कोई भी मेट्रोनोम आपका हो सकता है, कोई भी टाइम सिग्नेचर हो सकता है, उसके ऊपर उस गाने को रिकॉर्ड किया जाता है। और टाइम चूज करने के बावजूद, उस म्यूजिशियन को रिकॉर्ड करने के बाद कई टाइम ऐसा होता है कि म्यूजिशियंस बहुत ज़्यादा टाइम पे नहीं हो सकते, क्योंकि हम सारे ह्यूमन्स हैं, ह्यूमन एरर्स तो होंगी, तो हमें एडिट करके एग्जैक्टली ऑन ग्रिड बिठाया जाता है। और इसका एक मेजर रीज़न ये भी है ताकि आप चीज़ें ऊपर प्रोग्राम कर सके, आप चीज़ें कंप्यूटर में आप बना सकें, उसके ऊपर आप बिठा सकें, लेयर कर सकें। अगर आप एक लाइव परफॉर्मेंसेस की बात करें, अगर एक 5 पीस की बात करें हम, तो पांचों बंदे जो है उस बैंड के वो साथ में परफॉर्म कर रहे होते हैं, तो टाइम का इतना ज़्यादा मसला नहीं होता है क्योंकि एक दूसरे को वो फॉलो कर रहे होते हैं और उनको बाद में लेयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और कई लोग कह रहे होंगे कि आपके इन ईयर्स में तो क्लिक चलते रहते हैं जब आप परफॉर्मेंस कर रहे हैं। इवन दो आपके कानों में क्लिक चल रहे हैं, लेकिन आप ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि आप बिल्कुल एग्जैक्टली ऑन ग्रिड है, नो मैटर आप कितने ट्रेंड हो, ये पॉसिबल नहीं है कि आप रोबोट जैसा आप टाइट रहें ऑन टाइम। इसकी वजह से आपको जो ह्यूमन फील है, जो वाइब है, वो ज़्यादा महसूस होता है, क्योंकि वो आपको ह्यूमन फैक्टर उसमें ऐड करता है। जो वो थोड़ा सा टाइम से ऑफ होना, वो आपको ह्यूमन फैक्टर ऐड करता है आपके परफॉर्मेंसेस पे। ओके, ये तो हो गई दो साइड की बातें। तो मैं यहाँ पे क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ नाउ, ये जो टाइम पे हम गाने रिकॉर्ड करते हैं, जो हम एडिट करके इंस्ट्रूमेंट्स को या फिर म्यूजिशियंस को ऑन ग्रिड लेके आते हैं ताकि हम चीज़ें लेयर कर सके उसके ऊपर, ये कभी-कभार आपको बैकफायर कर सकता है। ना ऑब्वियसली मैं बात नहीं कर रहा हूँ अगर आप एक इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक बना रहे हैं या फिर अगर आप एक ऐसे म्यूजिक की बात कर रहे हैं जो बिल्कुल ऑन ग्रिड हो। अगर आप एक सिंगर सॉन्ग राइटर वाइब है, अगर आप एक क्लासिकल पीस लिख रहे हैं, अगर आप एक इंडी गाना लिख रहे हैं, तो शायद बहुत ज़्यादा टाइम पे टाइट होना भी बहुत अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वो ह्यूमन एलिमेंट उससे हट जाता है। तो इसका ऑल्टरनेटिव क्या है? इसका ऑल्टरनेटिव ये है कि एक चीज़ है जिसे हम कहते हैं beat mapping, जिसका मतलब है कि इंस्टेड ऑफ हम अपने परफॉर्मेंस को टाइट करें, हम परफॉर्मेंस लेट्स से कि हमने 170 का टेम्पो चूज़ किया है, 170 पे अगर किसी बंदे ने प्ले किया है गिटार्स और हम कोशिश करते हैं कि हर ट्रांजिएंट को 170 के फर्स्ट बीट पे लेके आए, इंस्टेड ऑफ दैट हम beat mapping का इस्तेमाल करते हैं कि टेम्पो जो है उसको हम चेंज करें हमारे परफॉर्मेंस के अनुसार। तो मान लीजिए किसी जगह पे जो हमारा आर्टिस्ट है वो 170 पे प्ले तो कर रहा था, अच्छा आर्टिस्ट है, लेकिन कहीं पे वो 171 चला गया, कहीं पे 172 चला गया, क्योंकि वो फील पे चल रहा है, वो वाइब पे चल रहा है, वो बिल्कुल टाइम को एग्जैक्टली रोबोटिक वे से फॉलो नहीं कर रहा। तो हम यहाँ पे beat mapping का इस्तेमाल करते हैं अपने मेट्रोनोम को चेंज करने के लिए, ताकि वो हमारे परफॉर्मेंस को फॉलो कर सके। ना मुझे समझ आ रहा है कि ये चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेट हो सकती है और ये थोड़ी सी एडवांस चीज़ें हैं, ये ज़्यादा बिगिनर लेवल की चीज़ें नहीं है, लेकिन ये आपके उस वाइब को बरकरार रखने में काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है। मैं आपको आसान तरीके से एक्सप्लेन कर देता हूँ अपने DAW पे। ओके, तो जैसे आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे एक क्लासिकल गिटार का पीस है। ये मैंने बजाया था जब मुझे गिटार गिफ्ट हुआ था। ये कोई टेम्पो पे नहीं है, बिल्कुल फ्लो पे चल रहा है, अपने वाइब पे चल रहा है। तो आप सुन सकते हैं थोड़ा बहुत सेंस ऑफ टेम्पो तो है, क्योंकि हर इंस्ट्रूमेंटलिस्ट या फिर हर म्यूजिशियन को एक सेंस ऑफ टेम्पो होता है, लेकिन वो एक रोबोट जितना टाइट नहीं होता है और वही खासियत है एक ह्यूमन परफॉर्मेंस की। ओके, तो अभी मैं अगर चाहूँ कि मैं इसको प्रोड्यूस करूँ, इस पीस के ऊपर मैं किक स्नेयर्स, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स डालूँ, अलग अलग चीज़ें डाल के इसको कंप्लीट ट्रैक बनाऊँ, तो इसके लिए मुझे सबसे पहले इसको एक टेम्पो में डालने की जरूरत पड़ेगी। और ये जो पीस है हमारा, ये एक थ्री बाई फोर है मेरे ख्याल से। अगर हम सुने इसको, one two three one two three one two three one two three. सबसे पहले तो मैं अपने टाइम को थ्री बाई फोर यहाँ पे कर लूंगा। मुझे क्या करना है कि मुझे ये सबसे पहले इसको ग्रिड पे डालना है, पहला जो हमारा ट्रांजिएंट है of course like any other thing. और इसके बाद मैं यहाँ पे जाऊंगा और मैं अपने beat mapping को खोलूंगा। नाउ आपके DAW में शायद इसका तरीका अलग है, लेकिन जो ये प्रोसेस है, जो प्रिंसिपल है वो सेम रहेगा। मैं यहाँ पे beat mapping खोलूंगा तो आप देख सकते हैं पूरा वेव फॉर्म जो है हमारा यहाँ पे आ चुका है। अब क्या कर सकते हैं आप, इसके ऊपर ट्रांजिएंट्स ऑटो डिटेक्शन पे डाल सकते हैं कि आपका जो DAW है ये ऑटो डिटेक्ट कर ले। लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं इसको जाके मैनुअली फिक्स करूं, मैनुअली एडिट करूं, तो मैं इसको डबल क्लिक करूंगा, फाइल पे जाऊंगा, फाइल पे जाके मैं इस सिंबल को ऑन करूंगा। तो आप देख सकते हैं ये जो ट्रांजिएंट्स हैं ये मुझे बता रही है कि यहाँ यहाँ पे हिट्स है, यहाँ यहाँ पे ट्रांजिएंट्स है। तो मुझे इतना टाइट नहीं करना है, बेसिकली मुझे हर डाउन बीट पे चाहिए कि मैं अगर चल रहा हूँ one two three one two three, तो मुझे हर वन पे एक ट्रांजिएंट मार्कर चाहिए। तो मैं इनको रिमूव कर दूंगा यहाँ से। तो देख सकते हैं मैंने सिर्फ एक एक पूरे बार का मैंने हिसाब लिया है यहाँ पे, हर बीट का मैं हिसाब नहीं ले रहा हूँ। इसी तरीके से मैं पूरे इसको करता हूँ और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने मार्कर्स बना दिए। पहला जो हमारा बीट है डाउन बीट है। तो अभी अगर मैं यहाँ पे beat mapping पे जाऊँ।
तो मुझे क्या करना है बेसिकली, अगर आप यहाँ पे देखें ये फोर्थ बार है और ये हमारा पहला ट्रांजिएंट है। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से एक लाइन खींचूंगा और इनको कनेक्ट कर दूंगा। ये आप लाइन देख सकते हैं, आप ऐसे मूव कर सकते हैं उसको। ये आपके पहले पे आ गया। अब दूसरा जो ट्रांजिएंट है वो हमारा यहाँ पे है, तो मैं इसको कनेक्ट कर दूंगा। आप साथ में देख सकते हैं मेट्रोनोम भी चेंज हो रहा है, यहाँ पे मैं दोबारा चेंज कर दूंगा। तो अभी अगर आप सेम हिस्से को सुने, ये ऑलरेडी टाइम पे हो चुका है। आप देख सकते हैं मेट्रोनोम बदल रहा है। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि ये परफॉर्मेंस को फॉलो कर रहा है, रेदर देन परफॉर्मेंस मेट्रोनोम को फॉलो करे, ये परफॉर्मेंस को मेट्रोनोम फॉलो कर रहा है। और अगर आप मैं इसको यहाँ पे दिखाऊं आपको, तो ये देखिए टेम्पो 133 का चल रहा है, यहाँ पे 138 हो गया, क्योंकि परफॉर्मेंस का टाइम बदल रहा है। और अभी अगर आप इसको मेट्रोनोम के साथ सुने, आप सुन सकते हैं एग्जैक्टली ऑन टाइम है। मैं इनके ऊपर कुछ चीज़ें लेयर करता हूँ ताकि आपको बेटर समझ आए कि क्या मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। फॉर एग्जांपल, अगर मुझे इसके ऊपर एक किक लेयर करना है, मैं सिंपली जाके एक किक ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ यहाँ पे। और मुझे ज़्यादा ग्रिड के बारे में नहीं सोचना, क्योंकि मुझे पता है कि ऑलरेडी ये टाइम पे है, तो मैं जब भी ग्रिड पे इसको छोड़ूं ये खुद ब खुद एडजस्ट हो जाएगा। और सिमिलरली मीडी इंस्ट्रूमेंट्स भी उसी तरीके से काम करेंगे, क्योंकि मीडी फॉलो करते हैं आपके मेट्रोनोम को। तो मैं अगर इसके नीचे एक हाई हैट प्रोग्राम करूं, इसको अभी अगर आप सुने, और सेम रीजन को जब मैं आगे भी कॉपी पेस्ट करूंगा तो मेरे टाइम के अनुसार, मेरे मेट्रोनोम के अनुसार ये फिट हो जाएगा। तो ये था मेरा वीडियो जहाँ पे मैं बात कर रहा था किस तरीके से आप अपने गाने में वो लाइव एलिमेंट, वो ह्यूमन एलिमेंट रख के भी चीज़ें लेयर कर सकते हैं। होपफुली आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला। अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ जाए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उस बेल के आइकन को दबाना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, साइन आउट।